tawa pulao बनाने के लिए सबसे पहले हम चटनी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने सात से आठ नग लाल मिर्च ली है, उसे गर्म पानी में भिगो दिया है और इसे आधे घंटे बाद पीस लेंगे। आधे घंटे हो गए हैं, इसे मैंने जार में ले लिया है और ये मैंने सौ ग्राम लहसुन छील के डाल दिया है। एक चम्मच काला नमक डाल दिया है, एक चम्मच जीरा डाल दिया है, एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसकी चटनी तैयार कर लेंगे। पुलाव बनाने के लिए मैंने पैन में एक चम्मच ऑयल लिया है और एक चम्मच बटर लिया है। इसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है, एक चम्मच अदरक डाल दिया है और दो कटी हुई बारीक प्याज डाल दी है। इसे गोल्डन होने तक भुनेंगे। ये मैंने आधा कप कैप्सिकम लिया है, वो भी डाल देंगे। ये मैंने दो टमाटर कट कर लिए थे, वो भी डाल देंगे। एक कप कैबेज काट के रखा था, वो भी डाल देंगे। और एक कप मटर के दाने रखे थे, वो भी डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेना है। इसमें मैंने एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। तीन चम्मच लहसुन की चटनी डाल देंगे जो हमने तैयार की थी। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। और मैंने ये 500 ग्राम बासमती चावल को हल्दी डालकर उबाल लिया है, वो भी इसमें मिला देंगे। आपको और ज़्यादा टेस्टी चाहिए तो इसमें भाजी पाव का मसाला डालकर इस राइस को तैयार करिएगा, वो और भी टेस्टी लगेंगे। मैंने आधा नींबू का रस निचोड़ दिया है। इसे मिला देंगे और दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए हमारा tawa pulao बनकर तैयार हो गया है। इसे मैं सर्व कर देती हूँ। इसकी हर बाइट का लाजवाब स्वाद है। तो फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से आप tawa pulao घर पर बनाइए, खाइए और अपने अनुभव share करिए। इसे मैंने हरी धनिया के साथ सर्व किया है।